तो दोस्तों आज संडे है, छुट्टी का दिन है और आज का जो ये वीडियो है ये बहुत ही खूबसूरत से पौधे पर है। ऐसा पौधा जो गुच्छे में फूल देता है, एक साथ भरकर खिलता है और अगर आपने एक बार अपने गार्डन में ऐड कर लिया तो वो एक बार लगाने पर सालों साल आपके गार्डन में बना ही रहता है। कौन सा ये पौधा है दोस्तों? ये kunda का प्लांट है। kunda एक जैस्मिन की वैरायटी है। तो ये देखिएगा, ये जो आप देख रहे हैं kunda में एक्चुअल में क्या रहता है कि दो तरह की वैरायटीज़ रहती हैं। एक तो इसमें जो बर्ड है वो रेडिश कलर में रहती है, जो कली है इस तरह से रेडिश कलर में कली रहती है, वो भी मेरे पास वैरायटी है। हालांकि वो छत पर लगी है, उसमें भी अभी जो फ्लावरिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। और दूसरी जो ये आप kunda की वैरायटी देख रहे हैं दोस्तों, इसको ये रहती है, ये वाइट कलर में बर्ड देती है और वाइट कलर में ही इसके जो फ्लावर्स हैं वो रहते हैं। बात करूं, ये जो पौधा रहता है ये सेमी बेल टाइप रहता है। ये देखिए, अगर आप मेरे पौधे को दूर से अगर आपको दिखाऊं तो इस तरह से कुछ इसको 10 इंच के गमले में ग्रो किया गया है। सेमी बेल क्यों है? क्योंकि इसकी लंबी लंबी ब्रांचेस निकल कर आती हैं। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा बांध कर थोड़ा सेटिंग कर सकते हैं, ज़मीन में लगाने पर थोड़े से लंबी बेल में भी ये डेवलप हो जाएगा और कहीं पर अगर आप थोड़ा सा चढ़ाना चाहते हैं इसको तो चढ़ भी जाएगी। लेकिन अगर आप इसको सही बताऊं तो ये ऐसा पौधा है जो Cutting करके सेम टू सेम मोगरा की तरह, जैसे आप mogra jasmine को ग्रो करते हैं, सेम मोगरा की तरह इसको छोटे प्लांट में या एक बुशी पौधे में भी डेवलप कर सकते हैं। तो मेरा ये पौधा अगर बात करूं 10 इंच के मिट्टी गमले में लगा है और मैंने कुछ समय पहले आपके साथ एक रीपॉटिंग को लेकर इसकी जो वीडियो है वो शेयर भी की थी और किस तरह से इसकी रीपॉटिंग करनी चाहिए, क्योंकि ये पौधा लगभग हर साल रीपॉटिंग मांगता है। इसकी जो जड़ें हैं वो बहुत तेज़ी से भागती हैं। मीन्स जो भी ये सेमी बेल या बेल वाली वैरायटीज़ रहती हैं, जब आप गमले में ग्रो करते हैं तो उनकी जो रूट्स हैं वो बहुत तेज़ी से चलने लगती हैं। तो इस वजह से इन पौधों की रीपॉटिंग जो है वो ख़ास तौर पर हर साल या साल में कई कई केसेस में अगर आपका गमला बहुत छोटा रहेगा तो दो बार भी रिक्वायरमेंट रहती है। तीसरी बात, जैसे जैसे ये पौधे मैच्योर होते हैं, मैच्योर होने पर इनकी जो मल्टीपल ब्रांचेज हैं वो निकल कर आती हैं। मल्टीपल ब्रांचेज को लेने के दो तरीके रहते हैं। एक तो पौधे की ट्रिमिंग करना, जैसे जैसे आप पौधे की ट्रिमिंग कीजिएगा इसकी मल्टीपल ब्रांचेज नीचे से डेवलप होने लगती हैं और जितनी ज़्यादा ब्रांचेज रहेंगी उतनी अच्छी फ्लावरिंग या हैवी फ्लावरिंग करेगा। अगर बात करूं फ्लावरिंग सीज़न की तो फ्लावरिंग सीज़न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौन से कौन से मौसम में इन पौधों पर जो है वो फ्लावर्स निकल कर आते हैं। तो मैं अगर बात करूं, मेरे इस पौधे में साल में दो बार जो है वो भरकर फ्लावर्स आते हैं। कौन कौन से सीज़न में? एक तो ये देखिए अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये बरसात के बाद कह लीजिए कि जब सर्दी की शुरुआत होती है तो मेरे पौधे में तो अभी खैर दिसंबर में निकल कर आए हैं, लेकिन बहुत से केसेस में इसके जो फ्लावर्स हैं वो नवंबर के मौसम में निकल आते हैं। और दूसरा, मार्च अप्रैल के मौसम में ये पौधा फिर से बहुत हैवी फ्लावरिंग करता है। मतलब मॉडरेट जो टेम्परेचर रहता है, जब मौसम ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा सर्दी वाला, उस समय पर यह पौधा हैवी फ्लावरिंग करता है, भरकर फूल देता है।
इसके अलावा इस पौधे में या इसके फ्लावर्स में लाइट फ्रेगरेंस भी रहती है। और एक जो ज़रूरी बात और रहती है वो रहती है कि ये पौधा जब भी आप मिट्टी में ग्रो करते हैं, गमले में ग्रो करते हैं, तो इसकी सॉइल मिक्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सॉइल मिक्स के अंदर क्या क्या लेना चाहिए ये आपको बताता हूँ। जब मैंने इसकी रिपोर्टिंग की थी, देखिए नॉर्मली सैंड सॉइल और कोकोपीट, या फिर आप कह लीजिए सैंड सॉइल कंपोस्ट और कोकोपीट, जो रेत सैंड बजरी या फिर खाद का जो रेशो रहता है वो तीन या चार हिस्से में जो मिक्स है आप कर लीजिए, टोटल 25-25% जो हिस्सा है वो सभी चीज़ों का दे दीजिए। इसके अलावा इन पौधों को एक बड़ा चम्मच भर के जो है वो बोन मिल और एक से दो चम्मच जो है वो लगा लीजिए पाँच से दस ग्राम इसके गमले के अंदर। मैं sarson ki khali, जब भी बरसात निकल जाती है लगभग सितंबर अक्टूबर के मौसम में अच्छे से गमले की गुड़ाई करके इसके गमले में सरसों खली और बोन मिल जो है वो ऐड कर देता हूँ। उससे क्या होता है, इनकी जो फ्लावरिंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। और उसी का ये रिज़ल्ट है दोस्तों जो आप देख रहे हैं, ये बहुत हैवी फ्लावरिंग पर है। जल्द ही कुछ ही दिनों में ये पौधा पूरे फूलों से भर जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको बार बार इस पौधे की रिपोर्टिंग ना करनी पड़े तो आप इसको लगभग चौदह इंच के गमले में ग्रो कर लीजिए, तो आपको दो साल में एक बार इस पौधे की जो रिपोर्टिंग है वो करनी पड़ेगी। ये देखिएगा इस तरह से इसके गुच्छे में फूल रहते हैं, एक ही बंच के ऊपर बहुत सी कलियां निकल कर आती हैं और जब ये एक साथ खिलती हैं तो बहुत सुंदर सी दिखाई भी देती हैं। आप इसकी हालांकि रेड वाली वैरायटी को भी देख सकते हैं। रेड के अंदर क्या है, थोड़ी सी जो मैंने नोटिस किया है अपने एक्सपीरियंस से, उसकी जो ग्रोथ है थोड़ी इससे स्लो रहती है। हालांकि खुशबू दोनों में लगभग सेम रहती है। एक जो और प्रॉब्लम इन पौधों में आती है, अक्सर इनके ऊपर दो तीन तरह का जो अटैक है वो चलता रहता है। यहाँ पर अगर आप देखिएगा इसकी लीफ के अंदर, यहाँ पर इसकी बैक साइड में अगर आपको दिखाऊं, एक तो इसके ऊपर माइट्स का अटैक बहुत होता है, दूसरा थ्रिप्स का और तीसरा एफिड्स का। इन तीनों चीज़ों का इस पौधे पर बहुत अटैक रहता है। तो इस वजह से इनके ऊपर जो टाइमली कह लीजिए या पंद्रह से बीस दिन में एक बार इन पौधों के ऊपर जो रहता है आपको वो नीम ऑयल का स्प्रे या किसी अच्छे इंसेक्टिसाइड का जो सिस्टेमिक इंसेक्टिसाइड रहे, आप ओबेरोन का स्प्रे भी कर सकते हैं। इसके अलावा इस पौधे पर कभी कभार कुछ एक केसेस में वाइट फ्लाइज का अटैक भी देखा गया है। अगर बात करूँ तो मेरे इस प्लांट में एक बार बहुत भयंकर वाइट फ्लाइज का अटैक हुआ था, तो मैंने उसका क्या ट्रीटमेंट दिया, मैंने इस पौधे को जो है वो लीफलेस कर दिया। मैंने इसकी सारी की सारी ट्रिमिंग करके इसकी पत्तियां रिमूव करके पौधे को जो है वो सनलाइट में प्लेस कर दिया जहां पर पूरी धूप रहती है। वैसे भी इस पौधे को ऐसी जगह पर ही प्लेस करना चाहिए जहां पर पूरे दिन की धूप मिले। गर्मी या सर्दी, ये पौधा मेरा सेकंड फ्लोर पर रहता है, पूरी सनलाइट इसको मिलती है सुबह से लेकर शाम तक की। उसी कंडीशन में जो दोस्तों आपके ये फ्लावरिंग प्लांट्स रहते हैं वो अच्छी फ्लावरिंग कर पाते हैं। तो मैंने इसको इसकी सारी लीव्स रिमूव करके ट्रिमिंग करके अच्छे से एक बार जो है वो पौधे को सनलाइट में प्लेस किया। उसके बाद इसके ऊपर जो ब्रांचेस रह गई थी उन ब्रांचेस पर हर पाँच दिन में जो है वो इंसेक्टिसाइड का स्प्रे, जैसे मैंने आपको बताया ओबिरोन का स्प्रे बहुत बढ़िया रहता है, तो मैंने उसका स्प्रे किया। उसके स्प्रे के बाद दोबारा से जब इसकी पत्ती आनी शुरू हुई तो कंटिन्यू मैं स्प्रे जो है वो हर पाँच से सात दिन में करता रहा। फिर इसके ऊपर दोबारा जो है वो कभी भी मेरे पौधे पर जो है वो वाइट फ्लाइज का अटैक नहीं हुआ। तो ऐसा आप भी कर सकते हैं, अगर आपको किसी पौधे में जो प्रॉब्लम आए तो इस तरह की ट्रीटमेंट जो है वो आप दे सकते हैं। और लास्ट में बात करूं दोस्तों fertilizer की, तो जैसे मैंने आपको बताया कि इस पौधे की जब आप मिट्टी तैयार करते हैं तो उसके अंदर भी हम sarson ki khali, नीम खली भी थोड़ी सी आप ऐड कर सकते हैं और साथ के साथ जो बोन मील है वो ऐड करते हैं। इसी तरह से इस पौधे को साल में चार बार, ज़्यादा नहीं मैं कहता, अगर आपके पास टाइम कम रहता है तो साल में चार बार, हर तीन महीने में एक बार sarson ki khali, नीम की खली, थोड़ा सा सीविड जो ग्रैनुअल फॉर्म में रहे, या फिर आप सीविड हर मंथली इसके ऊपर जो है वो स्प्रे भी कर सकते हैं अगर आपके पास लिक्विड फॉर्म में रहता है। और एक चम्मच जो बड़ा चम्मच है वो बोन मिल का। तो इसकी गमले की अच्छे से गुड़ाई करके आप ये चारों चीज़ें साल में चार बार अगर आप ऐड कर देंगे तो वो इस पौधे के लिए बहुत सफिशेंट रहेगी। तो बस दोस्तों ये थी इस पौधे के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर की। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.